हाय अस्सलाम वालेकुम this is me Naina Hussain and welcome back to my YouTube channel. So आज है Shab-E-Baraat और सभी को Shab-E-Baraat बहुत बहुत मुबारक हो।
ओके जी, तो चलो व्लॉग स्टार्ट करते हैं और मैं आज आप सबको दिखाऊंगी कि मैं पूरा दिन में क्या क्या करने वाली हूँ। और सबसे पहले मैं उठ गई थी, घर में सबसे पहले उठी थी मैं, क्योंकि मुझे कस्टर्ड बनाना था और मतलब और भी बहुत सारी चीज़ों की तैयारियाँ करनी थी। सब सो ही रहे थे क्योंकि रात भर जागे थे सब। और फिर मैंने इसमें सबसे बड़ी गलती कर दी कि मैंने कस्टर्ड पाउडर ऐसे ही डाल दिया। आपने ऐसे नहीं डालना अगर आप कभी भी बनाओ। आपने पहले एक कप में दूध लेना है, फिर उसमें उसको मिक्स करके तब अच्छे से डालना है, मतलब थोड़ा थोड़ा डालना है, फिर उसको मिक्स कर देना है, ठीक है। तो फिर पहले तो इसको हाई फ्लेम पे पकाना है ताकि अच्छे से इसमें उबाल आता रहे आता रहे। और फिर उसके बाद इसको लो फ्लेम पे अच्छे से पकाना है ताकि गाढ़ा हो जाए और इससे ना गुठलियाँ भी नहीं पड़ेगी आपकी कस्टर्ड में, ठीक है जी। तो चलो इसको पकने देते हैं। ओके जी, तो जब तक ये बन रहा था तब तक मैंने पिज़्ज़ा का डो बना के रख दिया था ताकि इसमें अच्छे से ये फूल जाए। मैंने इसमें ईस्ट डाला था और फिर उसके बाद बाजी ने इधर कुकर में गोश्त वगैरह रख दिया था बिरयानी के लिए और चावल भी भिगोने रख दिए थे ताकि ये अच्छे से फूल जाए। और फिर हमें ना एक बारी मार्केट जाना था, बहुत सारी चीज़ें लानी थी, मतलब फ्रूट्स वगैरह भी लाने थे और मेयोनी वगैरह भी ख़त्म हो रखी थी, तो वो भी लाना था पिज़्ज़ा के लिए, ठीक है जी। तो फिर हम चले गए, रोड बिल्कुल खाली थे, <laughs> मतलब मज़ा आ रहा था स्कूटी चलाने में भी क्योंकि होली का दिन था। और मतलब फिर हम गए, पहले तो हमें नगर पालिका वाले एटीएम में नहीं पैसे मिले, मतलब नगर पालिका ही बंद मिला। फिर उसके बाद हम एक दूसरी जगह गए, वहाँ पे हमें एटीएम से पैसे मिल गए, फिर हमने एटीएम से पैसे निकलवाए। फिर हम फ्रूट्स वाले की शॉप पे चले गए और हमने बहुत सारे फ्रूट्स ले लिए, मैं भी आप सबको दिखाऊंगी। और फ्रूट्स की ठेलियाँ भी ना बहुत कम लगी हुई थी क्योंकि जैसे कि मैंने आप सबको बताया होली का दिन था। फिर हमने एक ही जगह से सारे फ्रूट्स ले लिए, लेकिन खजूर हमें किसी और जगह से लेने पड़े क्योंकि यहाँ के खजूर हमें अच्छे नहीं लगे। और फिर उसके बाद थैंकफुली हमें एक पनीर की शॉप पे मेयो मिल गई थी, वेजिटेबल मेयो ही मिली, तंदूरी मेयो तो फिर भी नहीं मिली, ठीक है जी। तो फिर हम सारी चीज़ें लेकर के आ गए थे। और फिर जैसे कि मैंने आपको बताया मुझे तंदूरी मेयो नहीं मिली, सिर्फ वेजिटेबल मेयो मिली। चलो कोई नहीं, इससे काम चला लेंगे। और चीज़ भी नहीं मिली, लेकिन फिर भी पिज़्ज़ा बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था सच में, ठीक है जी। फिर घर आने में बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था। फिर मैंने फ़टाफट से सारी चीज़ें देखी और आलू वगैरह चॉप किए, सारी चीज़ें चॉप की और फटाफट से बस काम में लग गई क्योंकि टाइम बहुत कम रह गया था Iftaar में। और बस मैं कुछ भी शूट नहीं कर पाई थी बाद में, फिर मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगी। मैंने पिज़्ज़ा, तीन पिज़्ज़ा बनाए थे, दो खा लिए थे, बस मैंने लास्ट का दिखाया था। ये बहुत टेस्टी बना था सच में। और फिर मैंने फ़्रेंच फ्राइज़ बनाए थे, ये भी बहुत अच्छे बने थे। पकौड़ियाँ भी अच्छी थी, मतलब ज़्यादा अच्छी नहीं लगी मुझे, लेकिन हाँ ठीक ठीक थी, ठीक है जी। और कस्टर्ड का तो जवाब ही नहीं था, ये इतना माशाल्लाह इतना टेस्टी बना था ना, मैं बता नहीं सकती। बस मैं खुद की तारीफ़ करूँगी ना तो किसी को यकीन नहीं आएगा।
फिर बस सबका फ्रूट्स में ही पेट भर गया था Iftaar के टाइम पे। और शाम में रात में सबने बिरयानी खाई, बहुत टेस्टी बनी थी मेरी फेवरेट चिकन बिरयानी, ये बाजी ने बनाई थी, माशाल्लाह बहुत ज़्यादा अच्छी बनी थी। ओके जी, तो ये था एक छोटा सा आई होप आप सबको अच्छा लगा होगा। Thank you for watching this video, bye bye.